Realme C2 voice call problem solve. स्वागत है दोस्तों आप सभी को Alex Tech यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा, अगर आप यूज़ करते हो REALME C2 के मोबाइल, उस पर आपका कॉल वॉइस प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करें। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा, अगर चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए और लाइक के बटन को क्लिक कर लीजिए। तो दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा कुछ टिप्स एंड सोल टिप्स बताऊंगा और आपको सॉल्यूशन भी बताऊंगा। दोस्तों इसको यूज़ करके आप अपने REALME C2 के मोबाइल पर वॉइस कॉल का जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों फर्स्ट आपको अपना नेटवर्क को चेक कर लेना है कि अप डाउन है कि नहीं दोस्तों, और आप जहाँ पे हो <clears throat> वो आपका नेटवर्क ठीक से पकड़ रहा है कि नहीं। तो दोस्तों कभी-कभी हम लोग का माइक का जो स्पीकर होता है उसका प्रॉब्लम से भी हम लोग को वॉइस का प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों अगर माइक का कुछ प्रॉब्लम है तो आप इसको टेक्नीशियंस को लेके ले लेके पास भी आप दिखा सकते हो, या फिर आप इसके केयर सेंटर पे भी आप चेक करवा सकते हो। तो दोस्तों मैं आपको फर्स्ट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप अपने मोबाइल को फर्स्ट रीस्टार्ट कर लीजिए। उसके बाद आप सेटिंग्स पर जाइए। सेटिंग्स पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आना है ऐप मैनेजमेंट पर। ऐप मैनेजमेंट पर आने के बाद सिंपली इसको क्लिक करने के बाद जो शो सिस्टम प्रोसेस है इसको क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आना है सिस्टम सिस्टम लॉन्चर। सिस्टम लॉन्चर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आ, जैसे कि आ, हाँ ये रहा सिस्टम लॉन्चर। इस पे आने के बाद आपको इसको फोर्स स्टॉप कर लेना है दोस्तों। फोर्स स्टॉप कर ले कर लेने के बाद स्टोरेज यूजर्स है दोस्तों, इसका जो क्लियर डाटा है इसको भी आपको क्लियर कर लेना है। क्लियर करने के बाद दोस्तों आपको फिर से बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको यहाँ पे आना है दोस्तों कॉन्टेक्ट्स पर। कॉन्टेक्ट्स पर आना है दोस्तों। कॉन्टेक्ट्स कॉन्टेक्ट्स दोस्तों इधर कॉन्टेक्ट्स पे आना है आपको। हाँ ये रहा कॉन्टेक्ट्स। तो दोस्तों यहाँ पे जो नीचे जो दिया पर, परमिशन है इस ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे परमिशन है, आपका जो परमिशन डिसेबल है उसको आप एनेबल कर लीजिए। जैसे कि मैं अभी ये कॉन्टैक्ट है इसको अभी डिसेबल है, सॉरी एबल एनेबल है, इसको मैं सिंपली डिसेबल करके फिर फिर इसको स्टोरेज है, इसको भी मैं डिसेबल कर लूँगा दोस्तों। फिर फिर आपको फिर से इसको एनेबल कर लेना है और नीचे वाला स्टोरेज को भी आपको एनेबल कर लेना है। तो दोस्तों ऐसे करके आप अपने को वॉइस कॉल को प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो उसके बाद आपका जो <clears throat> मोबाइल है इसको रीसेट रिस्टार्ट कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और चैनल को सपोर्ट कीजिए। Thank you.